हेलो दोस्तों आप सभी अपनी लाइफ में खुश और स्वस्त होंगे अभी का ये सीन चल रहा है कि यार मैं जो है दो दो वीडियो बना के कैंसल कर चुका हूँ पहली वाली वीडियो एक शॉट फिल्म थी जिसका टाइटल था साइलेंड किलर और ये फिल्म जोकर से पर जैसे ही मैं इस फिल्म को रिकॉर्ड करने लगा मैं खुद दुख्री टाइप का होने लग गया यार फिर मेरे मन में क्या जो आया मैंने जितना भी सारा कुछ रिकॉर्ड किया था सब डिलेट मार दिया दूसरी वीडियो एक व्लॉग थी जिसमें बूबू आये थे औ कात मैं यह वीडियो बना रहा हूं जिसका टॉपिक है si डाउन कोमेडी हाँ sit-down comedy तो यार मैं सोच राठा कुछ नयाराय करने का मैंने सोचा कि अगर stand-up कोमेडी हो सकती है तो sit-down comedy नहीं हो कोमेडी करने में कोई दिक्कत है क्या नहीं न तो आओ यार मैं सुरू करता हूँ अपने नए इनोवेटिव शेट डाउन कॉमेडी के आइडिया को हाइट छोटी रह गई यार मेरी नहीं अभी है अभी उगा हूँ मैं पर पहले नहीं थी पहले जब हम प्रैमरी में होते थे छोटे बच्चे होते थे अब आप लोग कोगे प्रैमरी में तो सबकी हाइट छोटी होती है सबकी हाइट जरूर छोटी होती है लेकिन मेरी हाइट थी ही नहीं लाइक प्रैमरी स्कूल में जब एसेंबली होती थी ना तो बच्चे को ना इंक्रीजिंग वाटर में खड़ा करते थे तो आप गेस कर सकते हो कि मुझे कहा खड़ा किया जाता होगा फर्स्ट लाइन में ना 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 मुझे खड़ा किया जाता था प्रिंसिपल मैम के बगल में मैम वस लाइक इस बच्चे को कुछ दिख्टा ही नहीं है तो फिर मैंने भी कह दिया जो कहना था मैंने का मेरी हाइड चोटी है अंधा नहीं हूँ मैं पर मैं यार अभी खुश हूला एक में हाइड चोटा होना में लिए आप कोई इंसिक्यूरिटी नहीं है मुझे कोई खली नहीं बनना है याप पर मुझे ऐसे रात को सपना नहीं आता कि मुझे खली बनके अंडर्टिकर कोई चॉक स्लम देना है आप सभी लोगों ने बच्वन में क्रिकेट खेला होगा या फुटबॉल खेला होगा और आप में से कुछ लोग अभी भी खेलते होंगे लेकिन जब मैं चोटा था हम नहीं केलते थे ऐसे गेम हम खेलते थे अपने क्लासिक गेम्स और अपने classic games का भी hero था चपल चपल ये गेम का नाम है इसमें जिसकी डाइन होती थी वो अपने चपल उतार के दूसरे वाले को मारता था और चपल अगर गलती से दूसरे वाले को लग जाए तो उसकी डाइन होती थी simple और मैं आप सब को बताना चाहता हूँ कि दुनिया में पूरे संसार में, पूरे ब्रहमान में अगर सबसे दुखी और सर्मिंदा इंसान जो है न वो ये डाइन देने वाला होता है क्योंकि आप इमेजिन करो एक लड़का हाथ में चपल लेके एक पैर नंगा होके दोड कर निशाना लगा रहा है बालकनी से क्या नजारा दिखेगा हो एक आणटी तो रोज दाइन के चले जाती थी कि यार क्या खेल ले हो तुम लोग मतलब ऐसा भी निकी एक ही दिन डाइन देने वाले को रोज दाइन देने वाले को तो एक दिन हम नॉर्मली खेल रहे थे तो जो चप्पल है न वो नाली में चले गई थी और ये भी है एक रूल की जिसकी चप्पल वो ही निकालेगा तो उसने निकाली और ये डाइन देने वाला दुखी इनसान अब हो चुका है खुस सब तमासर तब खतम हुआ जब इसने का मेरी डाइन है तो फिर इसने मेरी पीठ में टैटू बना दिया और आज एक अलग चीज भी हुई कि जो आंटी रोज दिखती थी और हमें डाइन दिखाई नहीं दी तो मैंने अपने दोस्ते का कि आज तो मज़े हैं आज तो कोई डाइन भी निरा में उसने का सुबह ही टैटू बनाया है मैंने मैंने का एक दिनना मैं गारी में बजार को जा रहा था और इसी लोकल गारीों में गाने तो कॉमनी है मलब गाने तो होते ही है गारी में गाने के बिना ये एक दो किलिमेटर का छोटा है सफर भी बड़ा सा लगने लगता है तो एक दिन गारी में तैनों सूट सूट करदा बज रहा था गुरू रंधावा ने गाया है जो सबी पैसेंजर्स को मज़ा आ रहा था मुझे भी मज़ा आ रहा था और आपको पता है रोड में स्पीड ब्रेकर्स आते हैं तो गाड़ी हलकी सी उचलने लग जाती है इसी उचलने को बहाना बना कर लोग डांस कर रहे थे लोगों को देख के ऐसा लग रहा था कि अगर ने अभी स्टेश दे दिया तो ये तो आग ही लगा देंगे सच में चलो यहां तक तो फिर भी ठीक था लेकिन एक अंकल फुल मगन में थे देखो एक मज़ा होता है एक मगन होता है ये मगन में थे और मगन में इनसान अपने आप तक सीमित हो जाता है तो ये तो फुल फॉर्म में गाने के साथ लोगों से बाते कर रहे हैं, चिला रहे हैं क्यों भई आप भी करो डांस से चिला हो ए इनके इस मज़े वाले पन को देखकर मुझे ऐसा आबास हुआ कि गुरु रंधावा ने ये तैनु सूट सूट करदा वाला गाना सिर्फ इने के लिए बनाया है, क्योंकि सिर्फ गाड़ी में ही नहीं सूट हो रहा है बाकियों को नहीं हो रहा भाई सूट गाने से एक और चीज याद आई मैं गाने स्पोटिफाई में सुनता हूँ हाला कि मिरे पास प्रीमियम नहीं है पर बीच में ना एड आते रहता है कि प्रीमियम ले लो मैंने का नहीं लोंगा वो के रचे ले लो मैंने का नहीं लोंगा अगले दिन नहीं ट्रिक ले के आगए उनका एड आया उन्होंने का प्रीमियम ले लो मैंने का नहीं उन्होंने का देखो ऐसा है हम बताते हैं आपको पैसे कैसे बरने है यार उसने पूपना चाहता हूं कि कहां बनाया था ऐसा एडवरडाजमेंट यह कौन से किस्टमर्स है जो इन से एट्रेक्ट हो रहे हैं मिरको पता चला कि में बात पैसे कैसे बरते हैं वैसा नहीं है में बात है खुट पैसे भाई पैसे ही तो सब कुछ प्रॉबलम है इन्हें क्या रखूंगा क्या मुझे रखना ही पड़ेगा क्योंकि देखो व्यूस तो आ जाते हैं 100, 200, 300, 400, 500, 600 भी पहुचे हैं लेकिन लाइक्स कभी 100 तक भी नहीं पहुचे हैं इस वीडियो पे मुझे 100 लाइक्स से ही है प्लीज और दोस्तों प्लीज सेयर सब्स्राइब और कॉमे सूलीज से हैं लाइक्स